हेलो दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, राधे राधे, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को, KVS इंटरव्यू की प्रिपरेशन को काफ़ी बेहतर और अच्छे तरीके से आगे बढ़ा रहे होंगे। तो मैं शिशिर रोज की तरह स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल SHISHIR KI PATHSHALA में। तो जैसा कि आपको मैंने ऑलरेडी एक वीडियो के माध्यम से सूचित किया, इन्फॉर्मेशन दी कि KVS के कक्षा 1 और कक्षा 2 में नई बुक्स इंट्रोड्यूस हुई हैं। तो जो भी KVS इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको इस बुक्स को भी जरूर पढ़ना चाहिए। तो उसी के लिए, क्योंकि KVS NCERT को फॉलो करता है, तो मैं भी उसकी प्रिपरेशन KVS के इंटरव्यू और डेमो में काफ़ी मदद करेगी ये, तो मैं इसको कंप्लीट कराने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जिन्होंने इसके पहले एक वीडियो नहीं देखी, क्लास 1 की हिंदी की जो बुक है सारंगी, उसका मैंने एक चैप्टर करा दिया, अब दूसरा मैं ENGLISH का कराने जा रहा हूँ, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्या दिया है इस किताब में। किताब का नाम है MRIDANG, ठीक है, text book of ENGLISH for class 1, ठीक है। इसमें देखिए पिक्चर्स वगैरह इतने अच्छे दिए हैं ना कि आपके दिल खुश हो जाएंगे देख के। बाकी आपको जो जो चीज़ें ज़रूरी है वो प-, वो मैं बताता चलूँगा, बस आप देखते जाइए एक बार धीरे धीरे, और ज़रूर पढ़िए इस किताब को, कई बार पढ़ लीजिए आप लोग, ठीक है। तो चलिए पहले यूनिट के क्या क्या बारे में इसमें दिया गया है, पहले कंटेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये कंटेंट्स है, ठीक है। Unit 1 my family and me, मेरा परिवार और मैं, जिसमें दो यू-, पहला यूनिट है two little hands and greetings, ठीक है, दूसरा यूनिट है। वहीं बात करते हैं यूनिट 2 है लाइफ अराउंड अस, तो इसमें पहला टॉपिक है पिक्चर टाइम, दूसरा है the cap seller and the monkeys, and उसके बाद है अ फार्म, ठीक है। वहीं बात करते हैं यूनिट 3 के बारे में, फूड के बारे में, fun with pictures, and second, uh, chapter is the food we eat, okay. <clears throat> Unit 4 seasons है, ठीक है, और सीजन्स के बारे में डिस्कस किया गया है। In this unit, uh, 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 we have discussed about the seasons, and the first chapter is the four seasons, and the second chapter is Anandi's rainbow, okay. Now we will discuss about the unit first and first chapter of unit first. So the chapter name is My Family and Me, मैं और मेरा परिवार। तो आइए, एक पोयम है, एक कविता है, ठीक है, we will recite us together, और हमको बच्चों को कैसे पढ़ाना है, ठीक है, let us sing करके यहाँ पे देखिए लिखा है ना कि हमें सॉन्ग्स के माध्यम से बच्चों को सिखाने की कोशिश करना है। तो पहली कविता है टू लिटिल हैंड्स, <clears throat> तो इसके बारे में आइए देखते हैं कि कैसे आप बच्चों को कविता रिसाइट करेंगे, ठीक है। आपके एक्सप्रेशंस, आपके बॉडी लैंग्वेज, आपका रिसाइटेशन, आपकी कम्युनिकेशन, आपकी क्लियर वॉइस, सब कुछ बहुत मायने रखती है केवीएस के डेमो इंटरव्यू में या DEMO TEACHING में। <clears throat> तो इन सब चीज़ों को बहुत क्लियर रखिएगा दोस्तों। तो चलिए टू लिटिल हैंड्स को रिसाइट करते हैं कैसे हमको करना है, ठीक है। आप क्लैपिंग करते हुए इसको बोल सकते हैं या बच्चों को दिखाते हुए बोल सकते हैं। टू लिटिल हैंड्स, कैसे दो हाथ दिखा सकते हैं आप। Two little hands go clap clap clap, तो आप क्लैप कर सकते हैं। Two little hands go clap clap clap. Two little legs, आप पैर दिखा सकते हैं, गो टैप टैप टैप। कैसे बोलेंगे आप बच्चों के साथ? बच्चों मेरे साथ बोलिए, two little hands go clap clap clap, two little legs go tap tap tap, ठीक है। ऐसे ही बच्चों को आप बोल सकते हैं हाथ दिखा के। फिर उसके बाद नेक्स्ट लाइन है two little eyes are open wide, मतलब दो आँख हैं, आँखों को दिखाइए, और वाइड मतलब आँखों को थोड़ा खोल के ओपन करके चौड़ा दिखाइए। आपके एक्सप्रेशन दिखने चाहिए, ठीक है। बच्चे देख के ज्यादा सीखेंगे, आपके वर्ड्स बहुत कम सुनेंगे वो, आपके हाव भाव, आपके एक्सप्रेशंस देख के वो जरूर सीखेंगे। Two little eyes are open wide, one little head go side to side, one little head go side to side, ठीक है। ऐसे ही बच्चों के सामने रिसाइट करना है। अब आइए आगे देखते हैं। <clears throat> Two little eyes to look around, two little eyes to look around, two little ears to hear any sound, अरे two little ears to hear any sound. तो आप अपने कान को दिखा सकते हैं, बच्चों को कान के माध्यम से बता सकते हैं कि सुनने के लिए है, ठीक है। वहीं बात करते हैं आगे, one little nose to smell and breathe, मतलब एक हमारे पास नाक है स्मेल करने के लिए और सांस लेने के लिए। One little mouth that likes to eat, एक हमारे पास छोटा सा प्यारा सा मुँह है खाने के लिए, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, hands to clap, legs to walk, nose to smell, mouth to talk, head to move, eyes to see. I have a little body that belongs to me. I have a little body that belongs to me. कैसे बोलेंगे? हैंड्स टू क्लैप, मतलब इसमें बताया गया है कि हाथ होता है क्लैपिंग करने के लिए। Hands to clap, legs to walk, मतलब पैर दिए गए हैं चलने के लिए। वहीं nose to smell, mouth to talk, मतलब नाक का काम है सूंघना और मुँह का काम है बात करना। हैंड्स टू मूव, हाथ है इधर उधर, एंड आईज टू सी, मतलब आँख है देखने के लिए। I have a little body that belongs to me. I have a little body that belongs to me. <clears throat> ठीक है, I hope so आपको काफ़ी अच्छे से ये कविता समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो जो भी वर्ड्स हैं, न्यू वर्ड्स हैं, उसको जरूर देखते रहिएगा, ठीक है। यहाँ से बोल देते हैं कि आपको इंटरव्यू में कई लोगों से पूछा गया है कि आप इसकी स्पेलिंग बताइए, ठीक है। लिटिल का स्पेलिंग पूछ लेंगे, तो आप इसको देखते रहिएगा। Hand, leg, hand, eye, ear, nose. तो नोट टू द टीचर के लिए नोट क्या है इसमें, use different combinations and variations for the activity. For instance, while reciting the poem, you may say two little hands go and remain silent while continuing to clap. ठीक है, आप दो हाथ दिखाइए और मतलब आप शांत हो जाइए जब क्लैप करना हो, और उसके बाद बोलिए write sight words and new words on the board, ठीक है। अपने जो भी वर्ड्स हैं उसको लिखिए, ठीक है। ये पार्ट्स ऑफ द बॉडी के बारे में पूरी चीजें दी गई हैं। Head, shoulders, knees, toes, head, shoulders, knees, toes, and eyes and ears and mouth and nose, head, shoulders, knees and toes, ठीक है। तो इन सब चीजों के बारे में दिया है, दिया है। नोट टू द टीचर हमको जरूर पढ़ना है। As children sing they touch the part of the body referred to. This song may be repeated till the child learns the part of the body. New ways of reciting could be thought of by the teacher. मतलब हमें ये जो कविता है हम बच्चों को बोलेंगे आईज को टच कराते हुए, नोज को टच कराते हुए, ईयर को, मतलब सबको टच कराते हुए एक कविता तब तक बोलेंगे जब तक बच्चे बॉडी पार्ट्स को सीख ना जाए, ठीक है। तो यही सब चीजें हैं इसमें, यही सब चीजें टीचर्स के लिए दी गई हैं, ठीक है। और बच्चे आपस में बात करके देखिए, इंगेज करके चीजों को सिखाने की कोशिश की गई है। फिर नोट टू द टीचर है, teacher demonstrates the action and says the sentence and children repeat after her. Then each child say one sentence in sequence till every child in the class gets a chance to speak. मतलब सीधी सी बात है कि टीचर डेमोन्स्ट्रेट करता है, दिखाता है कि अपने एक्शंस और जो बोलता है अपने बातों को, ठीक है, और बच्चे उसके बाद में रिपीट करते हैं और हर बच्चों को ऐसे मौका मिलता है बोलने का, ठीक है। तो ये सब एक्टिविटीज हैं। Note the teacher using the picture say aloud the parts of the body, pointing to each one. As children repeat after you, let them also point to the corresponding body part. मतलब आप उस पे ब्लैक बोर्ड पे या व्हाइट बोर्ड जो भी है उस पे आप पिक्चर्स के माध्यम से बच्चों को सिखाने की कोशिश करिए, ठीक है। तो ये सब नोट टू द टीचर है। ये देखिए माउथ, नोज, स्किन, ये सब बना के आप दिखा सकते हैं, ठीक है। तो यही सब चीजें हैं दोस्तों। I hope so पहला यूनिट आपको खत्म हो गया, अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। और पहला यूनिट यहीं पे खत्म होता है। ये सब एक्टिविटीज हैं जो बच्चों को वो सब क्लास में जब आप टीचर बन जाएंगे उसके बाद की चीजें हैं। तो अभी जहां इंटरव्यू तक काम है हमारा, हम उसको जरूर काम करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में यहीं तक दोस्तों। I hope so काफी अच्छे से समझ में आएगा। इसमें चैप्टर टू है ग्रीटिंग्स, उसको हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो I hope so आपको चीजें काफी अच्छे से समझ में आ रही होंगी और मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको सारे यूनिट, सारे टॉपिक्स कंप्लीट कराऊंगा। ऐसे ही बस आप लोग अपना प्यार बनाए रखिए इस चैनल पर, आप चीज़ों को अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, अपने जो भी भाई बहन फ्री ऑफ कॉस्ट में इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिन, तो वो जरूर इस चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। और बिल्कुल एक अच्छे गाइडेंस, एक अच्छे एक्सपीरियंस और एक अच्छे चीज़ों को मैं आपके सामने शेयर करूंगा। तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक और इस वीडियो के माध्यम से यहीं तक। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जोश और नई ऊर्जा के साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल SHISHIRKIPATHSHALA में। इलाहाबाद रहिए चाहे मुरादाबाद रहिए, चाहे जहाँ भी रहिए आबाद रहिए। जय हिंद, जय भारत।